Very good morning to all of you. बहुत सारे लोग अक्सर मुझसे पूछते हैं कि सर हमारा बिजनेस उस स्पीड से नहीं बढ़ पा रहा है जिस स्पीड से बढ़ना चाहिए। कोई बोलता है मुझे एक साल हो गया है, मुझे दो साल हो गया है और एक लंबा समय हो गया है, लेकिन फिर भी हम लोग वो बिजनेस पे स्पीड नहीं ले पा रहे हैं। तो इसके क्या कारण हो सकते हैं? तो नमस्कार दोस्तों, auto sales master Ritesh Rangare this side. मैं आपको इसके तीन बेसिक कारण बताता हूँ जिन कारणों से लगभग सभी लोग रिलेट कर पाएँगे और ये कारणों के आसपास ही जो है आपका बिजनेस ऑपरेट होता है। इसके अलावा कोई चौथा बड़ा कारण नहीं होता है, ठीक है। सबसे पहला कारण यह है कि डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री या एटमी में काम करने के लिए आपको जो वर्किंग प्रोसेस आपने समझी है वो वर्किंग प्रोसेस एक्चुअल में अलग है, ठीक है। समझना मेरी बात ध्यान से। आप अपने कुछ तरीकों को समझ के बैठे हैं कि यार इस तरीके से काम होगा, लेकिन हो सकता है कि एटमी का जो तरीका है सक्सेस, एटमी का जो सक्सेस सिस्टम है या फिर डायरेक्ट सेलिंग का जो सिस्टम है वो अलग हो, ठीक है, और वो आप एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं हो, ठीक है। और इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं। एक कारण हो सकता है कि आपने पिछला कुछ एक्सपीरियंस लिया हो, उस एक्सपीरियंस के आधार पे वहां पे एक सफलता हासिल की हो या वहां पे एक प्रकार की ट्रेनिंग दी गई हो, तो आप उसको, उस ट्रेनिंग को जो है वो भूल नहीं पा रहे हैं और वो लर्निंग प्रोसीजर को ही यहां रिपीट कर रहे हैं, जो कि आपको काम नहीं आएगा, राइट। दूसरा कारण हो सकता है कि आप यहाँ पे फ्रेश है, एकदम नए आए हुए हैं और आप समझ ही नहीं पा रहे हैं कि एटमी में काम करने का तरीका क्या है। और समझने का बहुत सिंपल सा तरीका है कि आपको ज्यादा से ज्यादा हैंगिल पार्क सर को फॉलो करना पड़ेगा। इसके, इसकी जगह पे आप किसी और को फॉलो करें, मैं सजेस्ट करूंगा कि आप सिर्फ हैंगिल पार्क सर को फॉलो करें या फिर एटमी के सक्सेस सिस्टम को फॉलो करें, आपकी सफलता 110% तय है, राइट। तो पहली चीज एक्सेप्ट करना होगा कि आपके एंड से ही गलती हो रही है, सिर्फ और सिर्फ आप इकलौते पहले कारण है, ठीक है। जब तक आप वो एक्सेप्ट नहीं करोगे, अगर आप अपने अलावा दुनिया की सारी चीजों में कमी ढूंढने के लिए निकलोगे तो तब तक आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा जब तक आप खुद अपनी आ, तो तब तक आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा जब तक आप खुद अपनी कमियां आइडेंटिफाई ना करो, उसको एक्सेप्ट ना करो और उसको उस पर दोबारा काम करना स्टार्ट ना करो। तो ये हो गया पहला कारण। दूसरा सबसे बड़ा कारण है कि आपने जिन पोटेंशियल लीडर को प्रोस्पेक्ट किया हुआ है, आपके साथ में जो लीडरशिप काम कर रही है, हो सकता है आपने उनको सही डुप्लीकेट नहीं किया है। सही डुप्लीकेशन का मतलब होता है कि वो सिस्टम जो एटमी ने क्रिएट किया हुआ है, वो पैटर्न सक्सेस का जो हैंगिल पार्क सर ने बताया हुआ है, उसी पैटर्न उसी सिस्टम को आपको डुप्लीकेट करना पड़ेगा, ठीक है। अब पहली गलती जो आपने की थी उस गलती को आपने ही अपनी टीम में डुप्लीकेट करवा दिया है, तो जाहिर सी बात है कि पूरी टीम एक गलत मेथड पे काम कर रही है जिसके कारण से आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। और तीसरा सबसे बड़ा कारण यह हो सकता है कि आपने अब तक जितने भी प्रोस्पेक्टिंग की है, जितने भी लीडर्स को आपने अपने बिजनेस में लेके आया है, हो सकता है उनमें से अभी तक आपको पोटेंशियल प्रोस्पेक्ट मिला ही ना हो। हो सकता है अब तक वैसा कोई लीडर मिला ही ना हो जो आपको सही ग्रोथ दिला सकता है, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना पड़ेगा, आपकी प्रोस्पेक्टिंग रोकनी नहीं पड़ेगी, आपकी प्रोस्पेक्टिंग और बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि ये बिजनेस जो कि हैंगिल पार्क सर बोलते हैं जैकपॉट हिट करने का बिजनेस है, और सबसे पहले आपको वो जैकपॉट बनना पड़ेगा किसी अपनी एक अपलाइन के लिए, और सिमिलर वो जैकपॉट आपको हिट होगा। और ये जैकपॉट हिट होने के चांसेस कब बनते हैं?
जब आप अपनी प्रोस्पेक्टिंग की फ्रीक्वेंसी बढ़ा देते हो। तो जितनी ज़्यादा प्रोस्पेक्टिंग आप बढ़ा दोगे, ज़ाहिर सी बात है कि हर बार नए नए लोगों तक आप पहुंचोगे और ज़ाहिर सी बात है कि आपके जैसा या आप जिसको आइडल मानते हो, जिसके जैसा बनना चाहते हो, उसके जैसा कहीं ना कहीं कोई ना कोई व्यक्ति हंड्रेड एंड टेन परसेंट होगा। जैसे आप लोगों को तलाश रहे हो, वैसे लोग भी इस अपॉर्चुनिटी को और आपकी जैसी लीडरशिप को तलाश रहे हैं तो उसके लिए ज़रूरत है उन तक पहुँचने के लिए। तो पूरा जो डायरेक्ट सेलिंग का बिज़नेस का सक्सेस है, वो इन तीन बेसिक कारणों पर ही डिपेंड करता है। एक बार आत्ममंथन कीजिए, बैठिए। मैं बोलता हूँ कि चार दिन काम मत कीजिए, चार दिन एकदम ज़ीरो काम कीजिए, लेकिन चार दिन बैठ के आइडेंटिफाई कीजिए कि गलती कहाँ हो रही है और गलती कहीं ना कहीं आपको आप में या फिर आपके द्वारा डुप्लीकेट किए गए बिज़नेस मॉडल में, अपने तरीकों में, अपनी ट्रेनिंग्स में, या फिर तीसरा जो मैंने आपको तरीका बताया है कि राइट पोटेंशियल लीडर ना मिलने वाली स्टेज पे यहीं कहीं गलती हो रही होगी। इसके अलावा कोई तीसरी बड़ी बात नहीं है। तो स्टार्ट कीजिए इसको और देखिएगा हंड्रेड टेन परसेंट आपको बहुत शानदार रिज़ल्ट मिलना स्टार्ट हो जाएँगे। Thank you so much all.